हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं शिवानी, वेलकम है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पे। फ्रेंड्स, जितने भी स्टूडेंट हैं तो बहुत सारे स्टूडेंट की फिर से एक ही प्रॉब्लम है। कमेंट में बार बार एक ही क्वेश्चन सारे स्टूडेंट पूछ रहे हैं कि मैम हमारा जो है रिजल्ट तो आ गया है, लेकिन हम लोग जो है रिजल्ट से संतुष्ट नहीं है। बहुत सारे स्टूडेंट रिजल्ट से संतुष्ट नहीं है, तो वो recounting करवाना चाहते हैं, अपने रिजल्ट को recheck करवाना चाहते हैं। जैसे कि कुछ स्टूडेंट फेल भी हो गए हैं तो उनको लगता है कि मैं फ़ेल नहीं हो सकता था, मैंने तो बहुत अच्छा खासा जो है मार्क्स ऑब्टेन करना चाहिए था मुझे, मैंने अच्छा एग्ज़ाम दे करके आया है, सारे क्वेश्चन मैंने सॉल्व किए हैं, तो फिर मैं फ़ेल कैसे हो गया, मेरा मार्क्स इतना कम कैसे आया। तो वो भी चाहते हैं कि मेरा जो है रिजल्ट फिर से वो recheck किया जाए, रिकाउंट किया जाए, ताकि मेरा जो है फेल जो हम जिस सब्जेक्ट में हुए हैं उसका मार्क्स बढ़ जाए और फिर हम पास हो जाएँ। तो आप कैसे उसको recheck करवा सकते हैं, recounting कैसे करवा सकते हैं, उसके लिए अप्लाई कैसे कर सकते हैं, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है, आपको पैसे बिल्कुल पे नहीं करने पड़ेंगे। स्क्रूटनी एक तरह से समझ लीजिए, जैसे टेंथ ट्वेल्थ में भी स्टूडेंट फेल होते हैं तो उनका जो है स्क्रूटनी का फॉर्म निकलता है, तो इसमें फॉर्म वगैरह कुछ नहीं निकलता है, आपको अभी ही इसके लिए अप्लाई कर देना है। तो एक एक चीज़ मैं बताऊंगी, स्टेप बाय स्टेप करके सारी डिटेल में बताने वाली हूँ कि आप कैसे इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो यदि सिर्फ फेल वाले छात्र ही नहीं, यदि आप पास भी हो गए हैं और आपका मार्क्स यदि कम आया है, आपको लगता है हंड्रेड परसेंट यदि आप कंफर्म हैं, तो आपको लगता है कि इस सब्जेक्ट में मैंने अच्छा एग्ज़ाम दे करके आया था, मुझे जो है अच्छा मार्क्स मिलना चाहिए था, इससे ज़्यादा मार्क्स मिलना चाहिए था। कोई स्टूडेंट का सेवनटीन का सेवनटीन मार्क्स ही मिला है, तो वो अगर उनको लगता है कि नहीं सेवनटीन नहीं, मुझे जो है थर्टी मार्क्स इसमें मिलना चाहिए था, फोर्टी मिलना चाहिए था, इतना कम कैसे मिल गया, तो वो भी जो है recounting के लिए अप्लाई कर सकते हैं, उनका भी जो है recounting हो सकता है। तो आप कैसे कर सकते हैं, चलिए हम वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, क्योंकि ऐसे ही पल पल की अपडेट आप लोग के रिजल्ट से रिलेटेड हो, चाहे आप लोग के recounting से, चाहे परीक्षा से, तो सारा अपडेट आपको मेरे चैनल के माध्यम से सच्ची और सटीक जानकारी मिल जाएगी। आप लोग को कोई प्रॉब्लम है फ्रेंड्स तो आप लोग कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, कोई भी प्रॉब्लम है मैं सारा कमेंट पढ़ती हूँ फ्रेंड्स। आप लोग कहते हैं कि आप मैम आप रिप्लाई नहीं करती कमेंट का, तो इतने सारे कमेंट आते हैं, हंड्रेड टू हंड्रेड, कभी कभी थ्री हंड्रेड, तो उतना का रिप्लाई करना संभव नहीं है। मैं देख लेती हूँ कि कॉमन कौन सा कमेंट है, मतलब बहुत सारे स्टूडेंट का एक ही प्रॉब्लम होता है, तो उस प्रॉब्लम के लिए मैं उसको पढ़ लेती हूँ, फिर उसके लिए मैं दूसरा वीडियो जो है बना देती हूँ, तो उसका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाता है। तो आप लोग कमेंट में पूछते रहिए जो भी आप लोग का प्रॉब्लम है। तो आप लोग को क्या करना है फ्रेंड्स, सबसे पहले जो है N C B T marksheet को ओपन कर लेना है। इस तरीके का आपके सामने पेज आएगा, जैसा कि आप रिजल्ट जहाँ पे आप देखे थे उसी पेज को आपको ओपन कर लेना है और यहाँ पे आपको रोल नंबर डाल देना है। और एक चीज़ मैं और आप लोग को बता दूँ कि चाहे आप वन ईयर ट्रेड वाले स्टूडेंट हो या फिर आप फाइनल ईयर वाले स्टूडेंट हो, जैसे कि दो हज़ार अट्ठारह से बीस वाले स्टूडेंट का भी रिजल्ट आया है और उन्नीस से बीस वाले वन ईयर ट्रेड वाले का भी रिजल्ट आया है, दोनों का आया है। तो एक ही में मैं दोनों को बताने वाली हूँ, क्योंकि सेम चीज़ होता है, इसमें कोई चेंज नहीं होता है, चाहे फर्स्ट ईयर के हों या सेकेंड ईयर के हों।
आप इसके लिए सेम प्रोसेस से ही अप्लाई कर सकते हैं। तो आप इस पेज पे आइएगा, यहाँ पे अपना रोल नंबर डाल दीजिए, यहाँ पे सारा जो है इसको फिल कर दीजिए। तो मैंने रोल नंबर पहले डाल दिया है, अब यहाँ पे मैं एनुअल लिख लेती हूँ और यहाँ पे जो है फर्स्ट लिख लेती हूँ। आप फर्स्ट ईयर में हो या सेकेंड ईयर, दोनों का आप यदि सेकेंड ईयर में हो तो यहाँ सेकेंड सेलेक्ट कर लीजिएगा। तो यहाँ पे सर्च कर लेती हूँ। सर्च करने के बाद हमारा रिजल्ट जो है यहाँ आ जाएगा, आप देख सकते हो ये रिजल्ट आ चुका है। और मैं इतना प्रोसेस अभी नहीं बताऊंगी, मैंने पहले ही बता दिया है, तो इतना लंबा मैं नहीं खींचूंगी वीडियो को। बस मेन जो चीज़ है कैसे अप्लाई करना है वो बता दूंगी। तो इन स्टूडेंट का पहले आप नाम देख लीजिए, अंकित कुमार है और ये जो है वन ईयर ट्रेड वाले हैं, अगस्त 2019 का जो है एनुअल वाले हैं, वन ईयर ट्रेड वाले। और ये जो है फ्रेंड्स बिल्कुल इनका आप देख सकते हो ओवरऑल ये फेल हैं, आप देख सकते हो fail in workshop calculation and science, एक सब्जेक्ट में ये फेल हो चुके हैं। आप देखिए यहाँ पे workshop calculation and science में 50 मार्क्स मैक्सिमम रहता है और 70 मार्क्स जो है वो 17 मिनिमम रहता है, बट इन्होंने 17 से भी कम 13 मार्क्स लाया है, तो मतलब ये फेल हो गए हैं। तो अगर ये अंकित कुमार जो है इनको लगता है कि नहीं मेरा एग्ज़ाम जो है वो अच्छा गया था, मुझे 13 मार्क्स नहीं मिलना चाहिए था, 17 तक आना चाहिए था, इससे ज़्यादा ही जो है क्वेश्चन मैंने सॉल्व करके आया था, तो ये मुझे 13 कैसे मिल गया। अगर वो चाहते हैं हंड्रेड परसेंट कन्फर्म है तभी, मैं आपको एक चीज़ पहले ही बता देती हूँ कि यदि आप हंड्रेड परसेंट कन्फर्म हैं तभी आप जो है इसके लिए अप्लाई करिएगा। अगर आपको आपका यदि मार्क्स अच्छा खासा आ गया, आप फेल नहीं हुए हैं, फिर भी आप चाहते हैं कि हम recounting कराएं और मार्क्स बढ़ जाए, तो आप हंड्रेड परसेंट कन्फर्म हैं कि बढ़ जाएगा, मैंने अच्छा खासा जो है एग्जाम में क्वेश्चन सॉल्व करके आया है, सारा क्वेश्चन मेरा सही का सही था, फिर भी मेरा कम मार्क्स क्यों आया है, तभी आप जो है अप्लाई करिएगा। अगर आप जो है हंड्रेड परसेंट कन्फर्म नहीं है तो कभी कभी ऐसा भी होता है कि मार्क्स जो है वो घट जाता है, बढ़ने की जगह पे घट जाता है, तो इसलिए आप पूरी तरीके से कंफर्म है तभी करिएगा। तो इन स्टूडेंट का यदि चाहते हैं तो ये करवा सकते हैं। तो यहाँ पे दो ऑप्शन आपको नीचे में मिलेगा, पहला एग्री का मिलेगा और दूसरा जो है राइज अ ग्रेवेंस का मिलेगा। तो आप देख सकते हो यहाँ पे जो एग्री पे यदि आप क्लिक कर दीजिएगा, इसका मतलब है कि आप संतुष्ट हैं अपने रिजल्ट से, मतलब आपको इसमें कोई चेंज नहीं कराना है, जितना भी आपका रिजल्ट आया है आप इससे संतुष्ट हैं, तो एग्री पे क्लिक कर दीजिएगा, ये आपका फिर recounting नहीं होगा। और यदि आप राइज और ग्रेवेंस पे करिएगा तो मतलब ये जो है रिक्वेस्ट इसका चला जाएगा कि आप जो है recounting करवाना चाहते हैं, ये recounting के लिए एक्सेप्ट कर लिया जाएगा। अगर आप कुछ भी प्रेस नहीं करते हैं, ऐसा नहीं ज़रूरी है कि आप एग्री पे क्लिक करिए ही, अगर आप संतुष्ट भी हैं तो ज़रूरी नहीं है कि एग्री पे क्लिक करिए। अगर आप एग्री या इसमें दोनों में से किसी भी पे क्लिक नहीं करते हैं, इसका मतलब कि डिजिटी समझ जाएगी कि आप अपने रिजल्ट से संतुष्ट हैं। अगर एग्री पे करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। तो यदि आप आप, मैं भी आप लोग को क्या बताने वाली हूँ कि आप जो है recounting के लिए अप्लाई कैसे करना है। तो आपको राइज अ ग्रीवेंस पे क्लिक करना है। इस पे आप जैसे ही क्लिक करिएगा ये अप्लाई हो जाएगा आपका recounting के लिए, रीचेकिंग के लिए। आपका जो है मार्क्स जो आपका आया है मार्कशीट पे जितने भी मार्क्स है इसको आपके कॉपी जो आपका है उसको फिर से recheck किया जाएगा। आपने ऑनलाइन एग्जाम दिया है उसके मार्क्स को recheck किया जाएगा, सारे एक एक क्वेश्चन को recheck किया जाएगा कि हो सकता है कोई क्वेश्चन ऐसा हो जो कि सही हो और उस उसमें जो है अच्छी तरीके से वो जो है उसका मार्क्स नहीं आया हो, तो उसको recheck DGT करवाएगी। और यदि उसका मार्क्स सही लगता है कि इसको बढ़ा देना चाहिए, स्टूडेंट ने अच्छा खासा मार्क्स ऑब्टेन किया है और यहाँ पे गलत मार्क्स चढ़ गया है, इसका मार्क्स बढ़ा देना चाहिए, तो उसको हंड्रेड परसेंट कन्फर्म है कि ये मार्क्स को बढ़ा दे देगी। और कितना दिन में फिर दोबारा रिजल्ट आएगा, मैं आपको बता दूं कि एक महीने से ऊपर ही लगेगा, तीस से चालीस दिन लगेगा, तो आपको दोबारा रिजल्ट आएगा। और दोबारा रिजल्ट आप जब चेक करिएगा तो ये जो है सही हो जाएगा। जैसे कि ये स्टूडेंट यदि फेल हैं तो इनका यदि recheck करवाया जाएगा तो ये इनका यदि मार्क्स बढ़ा दिया गया तो ये पास हो जाएंगे, फेल नहीं होंगे। और कुछ स्टूडेंट का ऐसा भी होता है कि वो जब recheck के लिए अप्लाई करते हैं तो उनका मार्क्स बढ़ने के अलावा और घट जाता है, क्योंकि उनका और भी बहुत सारा गलतियां निकल जाती है क्वेश्चन में, तो वो उनको DGT घटा देती है। इसलिए हंड्रेड परसेंट कन्फर्म है तभी आप इसको कर सकते हैं। तो स्टूडेंट जो है इसके बारे में बहुत ज़्यादा पूछ रहे थे, तो यदि आप करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं। अगर आप फेल हैं तो ज़रूर कर लीजिए। यदि आप हंड्रेड परसेंट कन्फर्म है कि मेरा मार्क्स बढ़ जाएगा तो आप recheck और रिकाउंट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तीस से चालीस दिन में आप लोग का रिजल्ट दोबारा आ जाएगा। तो फ्रेंड्स यही अपडेट आप लोग के साथ शेयर करना था। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, क्योंकि जितनी भी अपडेट आपको आएंगी मेरे चैनल के माध्यम से सबसे पहले जानकारियाँ मिल जाएंगी। और कोई प्रॉब्लम है तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछ सकते हैं आप लोग। और आप लोग कितने स्टूडेंट पास हैं कितने फेल हैं वो भी बताइएगा, और आप लोग का अच्छा मार्क्स आया है या फिर नहीं आया है ये भी ज़रूर बता दीजिएगा। चलिए आज इतना ही, thank you.